Hello students, welcome in get knowledge spread knowledge. This is Divya Maheshwari. Students, आप सीख रहे हैं MS Paint in Windows 10 और आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है बिकॉज आज आप सीखेंगे किस तरह से हम MS paint में टेक्स्ट के अंदर कलर की जगह पिक्चर को फिल करते हैं, क्योंकि MS paint में पिक्चर फिल करने का कोई ऑप्शन नहीं है, बट मेथड है। आज उसी मेथड को मैं आपको सिखाने वाली हूँ। बट बिफोर स्टार्टिंग आपको याद दिलाना चाहूँगी, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अपने YouTube channel get knowledge spread knowledge को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहेगी। So without wasting the time let's begin. Students, मैंने यहाँ पर टू पिक्चर्स ली हैं जो कि क्लिप बोर्ड ग्रुप में जाकर पेस्ट फ्रॉम ऑप्शन में क्लिक करके ली हैं। यदि आप पेस्ट फ्रॉम ऑप्शन के बारे में नॉलेज लेना चाहते हैं किस तरह से यूज़ होता है, तो इसके लिए आपको हमारी प्रीवियस वीडियोस में देखना होगा। एंड अभी हम बात कर रहे हैं कि यहाँ जो ये पिक्चर ली हैं इनका टेक्स्ट कैसे तैयार करेंगे, किस तरह से हम picture text तैयार करेंगे। तो मैं फर्स्ट जो पिक्चर है यहाँ पर इस पिक्चर का टेक्स्ट रेडी करती हूँ, लेकिन उसके लिए हमें टेक्स्ट टाइप करना होगा। सो हम जाएंगे टूल्स ग्रुप में एंड टूल्स ग्रुप में हमारा ऑप्शन है टेक्स्ट ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक बॉक्स ड्रैग कर लेते हैं एंड यहाँ पर हम टेक्स्ट टाइप करते हैं A I S H and यहाँ पर यदि आप साइज इंक्रीज करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर हम कर देते हैं 110 एंड एंटर। ये देखिए साइज इंक्रीज हो चुका है। नाउ यदि आप फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप फ़ॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर ब्रेक ले लेती हूँ एंड नाउ हम इसको बाहर क्लिक करेंगे। इस बॉक्स से बाहर क्लिक करने के लिए हमें इससे थोड़ा दूरी बनाकर खाली जगह पर जाना होगा और लेफ़्ट क्लिक करनी होगी। सो मैं यहाँ पर लेफ़्ट क्लिक कर देती हूँ। नाउ टेक्स्ट रेडी है। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें कलर टू में जाना है और कलर टू में जाकर हमें ब्लैक कलर लेना है। देखिए स्टूडेंट्स, हमें ध्यान रखना है जब हमें picture text तैयार करना है तो उसके लिए हमें कलर वन में भी ब्लैक कलर लेना होगा और कलर टू में भी ब्लैक कलर लेना होगा। जब दोनों में ब्लैक कलर हो जाएगा, अब हम सेलेक्ट ऑप्शन में जाएंगे एंड सेलेक्ट ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे इसके ड्रॉप डाउन एरो पर और रेक्टेंगुलर सिलेक्शन ले लेते हैं। एंड नाउ यहाँ इसको हम सेलेक्ट करेंगे। अब सेलेक्ट करने के बाद हम इसको मूव करेंगे, लेकिन मूव करने से पहले हमें चेक करना होगा कि सेलेक्ट ऑप्शन में जाकर ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन पर चेक है या नहीं है, लेकिन यहाँ पर कोई चेक नहीं है तो इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, यदि आप अगेन देखेंगे तो यहाँ पर चेक आ चुका है, चेक का मार्क होता है तो ये आ चुका है, दैट मीन्स कि ये सेलेक्ट हो चुका है। अब हम इसको मूव करेंगे यहाँ से और मूव करके जैसे ही हम इसको लेकर जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। ये देखिए मैंने बाहर क्लिक कर दिया है। अभी मैं यहाँ से बॉक्स लेती हूँ, फिल बॉक्स, एंड यहाँ पर मैं वाइट कलर को सेलेक्ट करती हूँ और इसे ब्लैंक कर देती हूँ प्लेस को। नाउ सेलेक्ट ऑप्शन को अगेन लेंगे और यहाँ से इसको मूव करेंगे सेलेक्ट करके, एंड इसको मूव करके जब हम नीचे लेकर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ आपका टेक्स्ट बन चुका है विथ पिक्चर। सो इसे बोलते हैं हम picture text. Next picture text बनाते हैं, उसके लिए अगेन हमें टेक्स्ट टूल पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट टूल पर क्लिक करती हूँ एंड यहाँ पर ड्रैग करके एक टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करते हैं। नाउ यदि हमें फॉन्ट फैमिली चेंज करनी है तो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से ब्रॉडवे ले लेती हूँ, दिस वन, एंड यहाँ साइज कर देते हैं 26। यदि आप चाहें तो ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करके भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं 26। नाउ यहाँ पर हम टाइप करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर कलर वन में ब्लैक कलर करना होगा। देन यहाँ पर टाइप करते हैं getknowledgespreadknowledge। यहाँ पर मैंने टाइप कर लिया है और इसे हम यहाँ पर क्लिक करके एंटर कर देते हैं एंड थोड़ा स्पेस दे देते हैं इधर जिससे सेंटर में आ जाए। नाउ इसको मूव कर लेते हैं, ये लीजिए, इसे थोड़ा स्मॉल कर लेते हैं बॉक्स को। नाउ बाहर क्लिक कर देते हैं एंड अब हमें चेक करना होगा firstly colour one and colour two black होने चाहिए एंड देन सेलेक्ट ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ देखेंगे कि ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन पर चेक होना चाहिए, दोनों ही हुए हैं। नाउ सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे एंड इसको मूव करके पिक्चर पर लेकर जाएंगे, जो भी पिक्चर का हमें कलर कॉम्बिनेशन देना है या जो भी पिक्चर हमें फिल करनी है। देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि पिक्चर फिल हो चुकी है। अब हम बाहर क्लिक कर देंगे एंड अब अगेन इसको सेलेक्ट करेंगे एंड सेलेक्ट करने के बाद हम इसको मूव करके यहाँ पर लेकर आएंगे। सो, इस तरह से हम किसी भी टेक्स्ट में पिक्चर को फिल कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल मेथड है। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। If you have any query so you can comment me in the comment box. Next video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगेन आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।